जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। तो प्यारे बच्चों, आप सभी को प्रत्येक सप्ताह weekly test लिया जा रहा है और इसी प्रकार आप सभी को 2 सितंबर 2023 को class 8 विज्ञान का weekly test लिया जाएगा। तो बच्चों, इसमें हम लोग विज्ञान के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करेंगे और जिस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे बिल्कुल उसी टाइप्स के प्रश्न इसमें पूछे गए हैं। तो कुल कुल 16 प्रश्न है बच्चा, प्रत्येक प्रश्न के लिए 2 अंक हैं और आपको यहाँ पे अपने उत्तर और अपनी तैयारी की जांच कर लेनी है। चलिए बच्चा प्रारंभ करते हैं। आप सभी को प्रत्येक प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए, यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पहला प्रश्न आप सभी के सामने है। प्रश्न कहता है, ज़मीन गेंद को रोकने का कार्य करती है। यहाँ पे गेंद लुढ़कती हुई गेंद है, यदि हम गेंद को ज़मीन पे लुढ़काएं तो वह कुछ दूरी पर जाकर रुक जाती है। यह किस बल के कारण संभव है? स्थिर वैद्युत बल, घर्षण बल, चुंबकीय बल या इनमें से कोई नहीं। बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा? ए, बी, सी, डी। इसका सही विकल्प होगा बी, घर्षण बल। घर्षण बल के कारण लुढ़कती हुई गेंद कुछ दूरी पर जाकर रुक जाती है। तो विकल्प बी हमारा सही उत्तर है। जिनका सही है वो अपने 2 मार्क्स ऐड कर लीजिएगा। प्रश्न संख्या 2, पृथ्वी प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर बल के कारण खींचती है। यहाँ पे हमें खाली स्थान पे भरना है कि कौन सा बल होगा, गुरुत्व बल, चुंबकीय बल, स्थिर वैद्युत बल या इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या होगा, ए, बी, सी या डी। सही विकल्प होगा ए, गुरुत्व बल। गुरुत्व बल के कारण पृथ्वी प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है। ठीक है, यहाँ पे सही विकल्प है ए। चलिए प्रश्न संख्या 3 की ओर बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न आप सभी के सामने है बच्चा। प्रश्न कहता है, जो जंतु अपने जैसे पशु को जन्म देते हैं वे क्या कहलाते हैं? जरायुज, अंडप्रजक, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, जो अपने जैसे पशु को जन्म देंगे उसे हम जरायुज बोलेंगे, जो अंडे जन्म देंगे उसे अंडप्रजक कहेंगे। जरायुज में कौन-कौन से आते हैं? जितने भी यहाँ पे जानवर हैं, ठीक है, आ, पालतू पशु हो गए, कुत्ता, बिल्ली, गाय, ये सभी जरायुज है। मानव भी जरायुज है। अंडप्रजक जो अंडे देते हैं, जैसे मछली, ठीक है, इत्यादि। चलिए प्रश्न संख्या 4 को करिए। जनन की कितनी विधियां हैं? 2, 3, 1 या 4। बताइए चौथे प्रश्न का उत्तर क्या होगा बच्चा? ए, बी, सी या डी। सही विकल्प है ऑप्शन ए 2। जनन की 2 विधियां हैं, लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन। कौन कौन से बच्चा? लैंगिक और अलैंगिक। आप लोगों को, आप लोगों ने इसे जरूर पढ़ा होगा, लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या पांचवें को करते हैं। पांचवा प्रश्न आप सभी से पूछा गया है, अमीबा किस विधि द्वारा जनन करता है? मुकुलन, द्विखंडन, दोनों या इनमें से कोई नहीं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है बच्चा, इन क्वेश्चंस को आप याद रखिए और फाइनल एग्जाम के लिए भी ये क्वेश्चंस आप लोग को याद रखना है, ठीक है। अति लघु उत्तरीय प्रश्न में आपको ये सभी याद रखना है, नोट्स अभी से ही बनाते चलिए। तो बताइए अमीबा किस विधि द्वारा जनन करता है? मुकुलन, द्विखंडन, दोनों या इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर होगा बी, द्विखंडन। द्विखंडन द्वारा यह अमीबा है और यहाँ पे बीच का भाग टूट करके ऐसे करके दो भागों में बढ़ जाता है। और मुकुलन की बात करें तो हाइड्रा, आपको याद रखना है कि हाइड्रा में मुकुलन के द्वारा जनन होता है। इसमें एक उभार उत्पन्न होता है और फिर बाद में यह उभार ही अलग होकर स्वतंत्र यहाँ पे हाइड्रा बन जाता है। तो ये दोनों जो विधियाँ हैं वो अलैंगिक जनन की विधियाँ हैं। प्रश्न संख्या छठा, अंडाणु तथा शुक्राणु के संलयन को क्या कहते हैं? बताइए। ए निषेचन, बी जनन, सी युग्मनज, डी इनमें से कोई नहीं। अंडाणु तथा शुक्राणु के संलयन को क्या कहते हैं? सही विकल्प होगा यहाँ पे बच्चा निषेचन, उसे हम निषेचन बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे सही विकल्प होगा विकल्प ए निषेचन। युग्मनज से याद रखेंगे, जो यहाँ पे निषेचन के बाद जो बनता है उसे युग्मनज कहते हैं। अगला प्रश्न सातवां, ऐसे ठोस पदार्थ जिससे विद्युत धारा प्रवाहित होती है क्या कहलाती है? सुचालक, कुचालक, अर्धचालक, इनमें से कोई नहीं। कौन सा विकल्प सही होगा? ए, बी, सी या डी। ऐसे ठोस पदार्थ जिससे विद्युत धारा प्रवाहित होती है, जैसे लोहा, एल्यूमिनियम, चांदी, सोना, तांबा, इन विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित हो जाएगी। तो ये क्या है? ये सभी विद्युत के सुचालक हैं और ये सभी धातुएं हैं। क्या हैं? धातु। ये सभी धातुएं हैं बच्चा और ये सभी विद्युत के सुचालक हैं। प्रश्न यहाँ पे आप लोग एक और याद रखिएगा, एक अपवाद याद रखिएगा, विद्युत के सुचालक है ग्रेफाइट। ग्रेफाइट धातु है लेकिन यह विद्युत का सुचालक होता है। ग्रेफाइट कहाँ पाया जाएगा? तो पेंसिल की लीड में ग्रेफाइट पाया जाता है, जो कि कार्बन का ही अपरूप होता है। इनमें से क्या विद्युत का सबसे अच्छा चालक है? सोना, चांदी, एल्यूमिनियम या तांबा? तो सबसे अच्छा चालक पूछा जाए तो चांदी होता है जी। क्या होता है? चांदी। सबसे अच्छा चालक विद्युत का चांदी होता है। नौवां प्रश्न, इन निम्न में से कौन सी धातु है जिससे, जिसके विद्युत लेपन से किसी वस्तु की चमक बढ़ाई जा सकती है? क्रोमियम, तांबा, एल्यूमिनियम या निकेल? सही विकल्प होगा chromium. Option A, option A is the right answer. प्यारे बच्चों प्लीज़ आप लोग भारतवर्ष Classes को सब्सक्राइब कर दीजिए। टेन के तो कर ही दीजिए बच्चा, आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत की जा रही है, तो टेन के ज़रूर कीजिए।
प्रश्न संख्या दसवां आप सभी से पूछा गया है, धातुएं ऊष्मा की होती है। धातुएं ऊष्मा की सुचालक होती है, कुचालक होती है, अर्धचालक या इनमें से कोई नहीं। बताइए, कुचालक, सुचालक, अर्धचालक या इनमें से कोई नहीं। ए, बी, सी या डी, कौन सा विकल्प सही है? सही होगा बी, जो धातुएं हैं वो ऊष्मा की सुचालक होती है। ठीक है, ग्यारहवां प्रश्न, अभी तक कितने बच्चों का सही है? दस प्रश्न जिसके भी सही हैं वो दस गुने दो यानी बीस नंबर अपने सही कर लीजिए, यानी आपके बीस नंबर अभी तक सही हुए हैं। और जिसकी एक दो गलत है तो बच्चा आप वे प्रश्न को विशेष तौर पर ध्यान दीजिए। देखिए, जो प्रश्न आपके यहाँ गलत हो गए, कोशिश कीजिएगा कि परीक्षा में वे प्रश्न गलत ना हो, ठीक है, इसलिए आपको लोगों की ये प्रैक्टिस करवाई जा रही है। इनमें से किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? हीरा, सोडियम, लोहा, एल्यूमिनियम। कौन सा विकल्प सही होगा? यहाँ पे सही होगा सोडियम। सोडियम वैसे तो धातु है, धातुएं कठोर होती है, लेकिन यह एक ऐसी धातु है जो कि मुलायम होती है, इसे चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। बात करें हीरा की तो यह अधातु है। यह पूरे यहाँ पे बात करें पूरे संसार में पाए जाने वाला सबसे कठोर जो है वो हीरा होता है। तो सबसे कठोर हीरा जो कि अधातु है, कार्बन का ही अपरूप है। यहाँ पे है डैश धातु कमरे के ताप पर द्रव्य अवस्था में पाई जाती है। पारा, निकेल, इनमें से कोई नहीं। बताइए सही विकल्प क्या होगा? पारा। जो पारा है वो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है। चलिए तेरहवां प्रश्न है, धातुएं अम्लों के साथ अभिक्रिया कर लवण तथा गैस बनाती है। तो कौन सी गैस बनाती है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या होगा? तो यहाँ पे सही विकल्प होगा हाइड्रोजन। वो अम्लों के साथ अभिक्रिया करके NaCl यानी नमक और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस विमुक्त करती है। तो ये चीज़ सही होगा NaCl यानी नमक और हाइड्रोजन। प्रश्न संख्या चौदहवां पूछा गया है, धातुएं धातुओं का गलनांक एवं क्वथनांक होता है उच्च, निम्न, सामान्य या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चा आपको ध्यान देना है कि धातुओं का गलनांक तथा क्वथनांक सबसे उच्च होता है, उच्च होगा। क्या होगा? उच्च। Option A is the right answer. पंद्रहवां प्रश्न, किसी जीव की सबसे छोटी रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई क्या है? अंग, अंगतंत्र, कोशिका या ऊतक? ए अंग, बी अंगतंत्र, सी कोशिका, डी ऊतक। सही विकल्प है कोशिका। किसी सजीव की सबसे छोटी कार्यात्मक रचनात्मक इकाई कोशिका होती है। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने 1655 ईस्वी में की थी। किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने। चलिए, ए ओ लिवोन हुक ने जीवित जीव के कोशिका की खोज की थी। सोलहवां प्रश्न, निम्न में से कोशिका का कौन सा भाग केवल पादप कोशिका में ही पाया जाता है? केंद्रक, केंद्रक द्रव्य, कोशिका भित्ति या रिक्तिका? बताइए कौन सा सही होगा, ए, बी, सी या डी? सही उत्तर है सी, कोशिका भित्ति केवल पादप कोशिका में ही पाई जाती है। चूंकि पादप जो होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, वो चल नहीं सकते हैं, उन्हें एक ही जगह मौसम की मार, हवा, आंधी, ते, तेज धूप, तेज गर्मी बर्दाश्त करना होता है, इसीलिए उसमें एक्स्ट्रा लेयर होता है जिसे हम लोग कोशिका भित्ति कहते हैं। तो बताइए आप लोगों को 16 में से कितने प्रश्न सही हुए? जितने जिसके बच्चों को 16 में से 16 हुए उनको ढेरों बधाइयाँ हैं। तो ये था सेट वन। इसी तरह हम बहुत सारे सेट को करेंगे जो कि आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है होगा। तो लेटेस्ट अपडेट के लिए भारतवर्ष Classes को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।